तो हेलो डिज़ाइनर्स, कैसे हो आप लोग? आ, जानता हूँ जानता हूँ मैं ये वीडियो थोड़ा लेट डाल रहा हूँ, थोड़ा मतलब बहुत ही लेट हो चुका है, लेकिन कुछ प्रॉब्लम्स ऐसी हो गई थी कि वीडियो अपलोड नहीं कर पाया मैं टाइम पे। लेकिन ध्यान आगे से ट्राई करूँगा कि थोड़ा टाइम टू टाइम वीडियो डाल सकूँ और उम्मीद है आप लोगों का सपोर्ट ऐसे ही मिलता रहेगा। आ, तो मैं आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Shutterstock के ऊपर बहुत सारे डिज़ाइनर्स हैं, मतलब हमारे जैसे जो नए नए डिज़ाइंस बनाते हैं, जिनके पास पुराने डिज़ाइंस का बैकअप भी पड़ा है, वो लोग Shutterstock के ऊपर अपलोड करना चाहते हैं, बट किसी कारणवश Shutterstock अप्रूव नहीं करता उनके डिज़ाइंस, है ना। बहुत सारी डिज़ाइनर्स की ऐसी प्रॉब्लम आती होगी कि उनकी डिज़ाइन प्रॉपर अप्रूव नहीं हो पाती है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको प्रिपेयर कैसी करनी है Shutterstock के लिए डिज़ाइन, है ना। Shutterstock में अपलोड करने से पहले आपको डिज़ाइन में क्या-क्या चेंजेस करने पड़ेंगे वो आज के इस वीडियो में बताऊंगा मैं। साथ ही साथ आपको एक्शन एक बना के दिखाऊंगा कि वो एक्शन आप रन करके सारी एक साथ कितनी भी फाइल्स हो उन सबको आप Shutterstock के लिए रेडी कर सकते हो, ठीक है। तो आज का वीडियो इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, तो आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए मैं तुरंत वीडियो शुरू करना चाहता हूँ अभी, ठीक है। तो हम आ, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि Shutterstock में डिज़ाइन अपलोड क्यों नहीं होती, मतलब अप्रूव क्यों नहीं होती। तो अप्रूव इसलिए नहीं होती कि हमारे डिज़ाइन में कहीं पे कुछ ब्लरीनेस रहता है, कुछ ब्लर इमेजेस रहते हैं या फिर पिक्सलेट वाली इफेक्ट रहती है। आप Shutterstock के अगर पेज पे जाओगे तो वहाँ पे सब क्राइटेरिया दिया हुआ रहता है कि कौन कौन सी टाइप की डिज़ाइंस आप अप्रूव नहीं होती है, ठीक है। तो हमारे डिज़ाइन में ऐसा कुछ कहीं पे भी मतलब रह सकता है, थोड़ा बहुत पोर्शन या पार्ट ऐसा रहता है कि इसकी वजह से अपलोड अप्रूव नहीं होता है। फिर सेकंड जो रीज़न है वो है कि हमारे डिज़ाइन में कुछ फ्लावर्स या फिर कुछ भी मोटिव्स ऐसे रहते हैं जो हमने कहीं से इंटरनेट से लिए हुए रहते हैं और जो मतलब एक मॉडल रिलीज़ की कैटेगरी में आते हैं, जिनके लिए अपने को प्रॉपर मतलब देना पड़ेगा कि ये किसका कहाँ से हमने मोटिव लिया है, तो वो सब चीज़ें रहती है, उसकी वजह से भी नहीं अपलोड अप्रूव होता है। तो हमको क्या है ना कि अभी मैं आपको आ, मेरा एक Shutterstock के ऊपर जो अकाउंट है उसके ऊपर मैं रिसेंटली एटी डिज़ाइंस अपलोड की है और सारी की सारी अप्रूव हो चुकी है, आप यहाँ पे देख सकते हो, है ना। मैं आपको सारी डिज़ाइन यहाँ पे दिखा देता हूँ एक बार कि आप देख लो मेरी सारी डिज़ाइनें कैसे अप्रूव हो चुकी है और उसके लिए मैंने क्या किया है, क्या ट्रिक यूज़ की है वो भी मैं आपको बताऊंगा। एक बार मैं इस पेज को ज़रा रिफ्रेश कर देता हूँ। कुल अस्सी डिज़ाइन मतलब डाली थी और अस्सी के अस्सी यहाँ पे रिव्यूड हो चुकी है और सारी की सारी अप्रूव हो चुकी है। आप देख सकते हो यहाँ पे हर एक के ऊपर यहाँ पे ग्रीन आपको टिक मार्क दिखेगा और सारे डिज़ाइन अप्रूव है। और मैं तो सरप्राइज़ हूँ कि यहाँ पे मैंने पुष्पा की जो साड़ी थी पुष्पा मूवी की वो भी डाली है इसके ऊपर, वो भी मेरी अप्रूव हो चुकी है। आ, एक बार मैं यहाँ से कॉपी करके आईडी हम Shutterstock में खोल के देखते देख लेते हैं।
और उसके लिए मेरे को कोई मॉडल रिलीज़ या ऐसा कुछ नहीं मांगा है, ठीक है। तो डिज़ाइन मेरी ऐसी अप्रूव हो चुकी है यहाँ पे, आप देख सकते हो इधर दिख रही है डिज़ाइन, मतलब कि होता है अप्रूव। थोड़ी एक ट्रिक है जो मैं आपको अभी बताऊंगा थोड़ी देर में, आ, उसके ज़रिए मतलब आप ऐसी कोई भी डिज़ाइन अप्रूव अप्रूव करवा सकते हो Shutterstock से, ठीक है। तो चलिए अभी शुरू करते हैं, हमारा मेन जो हमारा काम है वो अभी शुरू करते हैं हम। तो देखिए यहाँ पे ये वाइट पेज मैंने बंद कर दिया। कुछ यहाँ पे डिज़ाइंस है, आ, मैंने डेस्कटॉप पे एक फ़ोल्डर में डाल के रखी है, पर्दे की डिज़ाइंस है। इनको हम वो, वो प्रोसेस मैं आपको इन डिज़ाइंस के ऊपर करके बताऊंगा कि ये मतलब क्या करना पड़ेगा हमको, ठीक है। मैं एक आपको डिज़ाइन आपको ओपन करके बता देता हूँ यहाँ पे। ये इस तरह के कुछ डिज़ाइन है और हो सकता है कि इसमें ब्लरीनेस और ये सारी चीज़ें हैं, हो सकता है अप्रूव ना हो, लेकिन मैंने जो ट्रिक की है वो ट्रिक मैं आपको बताऊंगा तो ये शायद मतलब उस ट्रिक के थ्रू शायद अप्रूव हो जाए Shutterstock के ऊपर, ठीक है। तो हमको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले अभी हम एक्शन बनाएंगे कि हमको बार बार वो सेम चीज़ हमारे डिज़ाइनों के साथ करने की ज़रूरत नहीं पड़े। एक बार हम एक्शन उसकी बना के रखेंगे तो हर बार हमको यूज़ हो जाएगी। तो एक्शन ओपन कर लेते हैं यहाँ पे, जो एक एक्शन बनी है यहाँ पे, इसको मैं बंद कर देता हूँ, ठीक है। एक नया आ, सेट लेंगे हम, हम इसको दे देते हैं Shutterstock रेडी, ठीक है। इस तरह से कुछ नाम दे देते हैं। इसी को हम कॉपी करेंगे और ओके करेंगे और यहाँ पे एक न्यू एक्शन लेंगे, एक्शन को भी हम वो सेम नाम दे देंगे, ठीक है। आप चाहो तो कोई बटन इसको डेडिकेटेड कर सकते हो, नहीं करना है तो आपको सिंपली यहाँ पे रिकॉर्ड के ऊपर क्लिक कर देना है। हाँ, तो अभी हम हमारी मेन प्रोसेस चालू होती है। अभी हमको करना है सबसे पहले लेयर लेयर्स को मर्ज कर देना है, ओके। ये पहला काम हमने कर लिया, एक्शन में रिकॉर्ड हो रहा है। फिर हमको उसके बाद क्या करना है, थोड़ा जूम करके देख लेते हैं, है ना। ये प्रिंट साइज है इसकी। फिर हमको करना है फिल्टर में जाना है, ब्लर में जाना है और ब्लर मोर का जो ऑप्शन है उसके ऊपर हमको क्लिक करना है, ठीक है। और आपको ये दो या तीन बार करना पड़ेगा, ठीक है। ये मैंने यहाँ पे तीन बार कर दिया। तीन बार करने के बाद में ये मतलब थोड़ा सा ब्लर हो चुका है। फिर इसके बाद हमको क्या करना है, हमको इसके एक बार साइज़ चेक करनी है। साइज़ तो ठीक है, ठीक है। तो साइज़ में हम फ़िलहाल कुछ नहीं करेंगे, अगर ज़रूरत पड़ी तो हम बाद में इसको रिसाइज़ कर देंगे। ब्लर मोर हमने कर दिया। उसके बाद में हमको ह्यू सैचुरेशन खोलना है और थोड़ा सा इसका कलर है ना आपको चेंज करना है, ठीक है। तो आप चाहो तो इस तरफ लेके जा सकते हो या फिर इस तरफ लेके जा सकते हो। तो मैं इसको थोड़ा येलोइश ही रखता हूँ, है ना। ट्वेंटी मैंने यहाँ पे रखा है ह्यू में और इसको मैं ओके कर दूँगा। आपको हर डिज़ाइन के साथ में ये प्रोसेस करनी है, आप करके देखिए फिर क्या होता है मुझे आप नीचे कमेंट में लिख के बताना। कुछ प्रॉब्लम हो तो हम दूसरा कुछ इलाज उसका ढूंढेंगे, ठीक है। तो ये मैंने इतना कर दिया। फिर मैं इसको अभी सेव कर देता हूँ फाइल को।
ये मैंने इसको सेव कर दिया। मैं चाहूँ तो इसको जेपीजी के तौर पे सेव कर सकता हूँ, ठीक है, डायरेक्टली, कि हमको उसका जेपीजी भी करना नहीं पड़े। तो मैं इसको जेपीजी करके सेव कर रहा हूँ। कंट्रोल अल्टर एस मैंने प्रेस किया था, इसकी एक कॉपी हम जेपीजी में सेव करेंगे और जो फाइल है उसको बाद में हम बंद कर देंगे, ठीक है। तो ये फाइल है, इसको मैंने बंद कर दिया। अभी मैं नो कर दूंगा यहाँ पे, ये मैंने सेव इसको चेंज नहीं किया। फिर इसको स्टॉप कर देते हैं। एक बार हम चेक कर लेते हैं कि हमारी जो फाइल है जेपीजी में यहाँ पे सेव हुई कि नहीं हुई, ठीक है। तो हमारी फाइल थी 80 नंबर की, तो हम देख लेते हैं यहाँ पे नीचे आते हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे जेपीजी में मेरी फाइल सेव हो चुकी है। 26 एम बी इसकी साइज़ है। इसको मैं भी डिलीट कर देता हूँ क्योंकि हमको ये सारा जो एक्शन है सारी फाइल्स को एक ही बार में अप्लाई करना है। तो अभी हम इसको एस्केप कर देंगे। जो एक्शन हमारा बन के रेडी है अभी हम उसको प्ले करेंगे। फाइल में जाएंगे हम, स्क्रिप्ट्स में जाएंगे और इमेज प्रोसेसर के ऊपर हमको क्लिक करना है, जैसे हम नॉर्मल कोई भी एक्शन प्ले करते हैं, ठीक है। यहाँ पे मेरा फोल्डर वही सिलेक्टेड है और जेपीजी वाला ऑप्शन है, ठीक है। इसको मैं ठीक है चालू रखता हूँ। एक टीफ वाला ऑप्शन भी हम चालू रखेंगे इधर। और ये जो है ना यहाँ पे रिसाइज टू फिट, ये वाला ऑप्शन हमको बंद कर देना है। इसको हमारी इस ऑप्शन की हमको अभी कोई ज़रूरत नहीं है। फिर हम यहाँ पे रन एक्शन में जाएंगे, यहाँ पे हम Shutterstock रेडी वाला सेट सिलेक्ट करेंगे और एक्शन वही सिलेक्ट करेंगे जो है वो, ठीक है। तो सिंगल एक्शन है इसके अंदर, तो वो ऑटोमेटिकली सिलेक्ट हो गई है। फिर हमको इसको रन कर देना है। जैसे हम रन कर देंगे तो यही एक्शन जो है वो सारे आ, हमारी जो फाइल्स है फोल्डर में उन सारों को अप्लाई हो जाएगी। तो अब ये प्रोसेस हो रही है, ठीक है। मैं थोड़ा वीडियो फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ ताकि सारी फाइल्स को एक ही बार में मतलब एक्शन अप्लाई हो सके और आपको ज़्यादा वेट नहीं करना पड़े, ठीक है। तो यहाँ पे हमारी सारी प्रोसेस हो चुकी है पूरी। ये जो मैसेज आया इसको हम ओके करेंगे सिंपली और देख लेते हैं हमारी फाइल्स बराबर बन चुकी है यहाँ पे, है ना। यहाँ पे मैं लिस्ट करता हूँ इसको, आप देख सकते हो ये सारी जेपीजी में रेडी हो चुकी है। जो टीफ फाइल है इसको मैं इनको मैं सिलेक्ट करके डिलीट कर देता हूँ, इनकी हमको कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इनको मैंने हटा दिया। अभी जो ये जेपीजी फाइल्स हैं इनको हमको Shutterstock के ऊपर अपलोड करना है, ओके। मैं आपको अपलोड भी करके साथ ही साथ दिखा देता हूँ ताकि आपको कोई दिक्कत परेशानी नहीं हो। तो ये जो अकाउंट है मेरा, इसके ऊपर जाते हैं हम। यहाँ पे हम अपलोड के ऊपर क्लिक करेंगे। अपलोड के ऊपर क्लिक करने के बाद हम यहाँ सिलेक्ट मल्टीपल फाइल्स करेंगे। फिर हम यहाँ से ये सारी फाइल जो है इनको सिलेक्ट कर लेंगे। अपलोड करने से पहले हमको ध्यान रखना है कि कोई भी फाइल की साइज़ है ना फोर्टी एम बी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ठीक है। चालीस एम बी से ज़्यादा फाइल की साइज़ नहीं होनी चाहिए। वो हम एक बार चेक कर लेते हैं कि हमारी डिज़ाइंस में ऐसी कोई बड़ी फाइल तो नहीं है, ठीक है। तो मैंने इसको लिस्ट कर दिया Photoshop के अंदर आके। फिर मैं यहाँ पे करूँगा सॉर्ट बाय साइज़। साइज़ के ऊपर मैंने क्लिक किया, जो सबसे ऊपर वाली फाइल है इसकी साइज़ हम देख लेते हैं, है ना। इसकी 45 एम बी है। फिर उसके नीचे की फोर्टी है, ठीक है। ये एक फ़ाइल बहुत बड़ी लग रही है मुझे, इसको थोड़ा छोटा कर देंगे हम। उसके बाद इन फाइल्स को हम अपलोड करने के लिए तैयार है। फिर इसको मैं छोटा कर देता हूँ, कितना करूँ अभी, इसको फोर्टी कर देता हूँ मैं, ठीक है। और यहाँ पे हम यही रखेंगे और ओके कर देंगे। ओके करने के बाद फाइल को हम बंद कर देते हैं और अभी शायद ये फाइल छोटी हो जाएगी, इसकी साइज़ मतलब छोटी करनी है हमको, ठीक है। तो अभी जो ऊपर वाली फाइल है सबसे पहली फोर्टी एम बी की बता रही है, तो इतना ये परफेक्ट है, ठीक है। सबसे छोटी वाली जो फाइल है हमारी वो पाँच एम बी की है, शायद ये रिजेक्ट हो जाए, बट कोई दिक्कत नहीं, हम इसको अब एक बार अपलोड करके देख लेते हैं, है ना। अपलोड करने के बाद ही हमको पता चलेगा क्या अप्रूव होता है क्या नहीं होता है। तो इन सारों को फाइल को मैंने एक बार रिफ़्रेश कर दिया इधर सारी फाइल्स को, इन सारों को हम सिलेक्ट करेंगे और हम कर देंगे ओपन, ठीक है। जैसे हम ओपन करेंगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे अब प्रोसेस अभी शुरू हो गई है यहाँ पे अपलोडिंग की। आ, ये कुछ समय ज़रूर लेती है, ठीक है, पाँच या दस मिनट ले सकती है। तो तब तक के लिए मैं वीडियो फॉरवर्ड कर देता हूँ। तो सारी फाइल हमारे यहाँ पे ऐड हो चुकी है, हम यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे इसको, नेक्स्ट मैंने यहाँ से कर दिया। आ, उसके बाद यहाँ पे कुछ मैसेज बताया गया है, प्रोसेसिंग कंप्लीट, यहाँ पे रिफ्रेश नाउ कर देते एक बार। कुछ फाइल में प्रॉब्लम थी है ना, क्या लिखा है, we can't read wasn't in your file. कौन सी फाइल है, ज़ीरो एटी थ्री नंबर की फाइल है, ठीक है। इसमें एक एरर बता रहे हैं, इसको क्लियर कर देते हैं। तो एक फाइल हमारी कम हो गई है, तो टोटल हो गई हमारी थर्टी नाइन फाइल्स, ठीक है। तो हम सारी फाइल्स को और साथ में इन फाइल्स को भी सिलेक्ट कर देते हैं। ये शायद मेरी पुरानी बची थी छः फाइल ऐड करने की, वो भी ऐड हो चुकी है। तो हमारी थर्टी फाइव थी ना, इसके लिए यहाँ पे फोर्टी बता रहे हैं, तो ये हमने कर दिया। फिर यहाँ पे हम इलस्ट्रेटर सिलेक्ट करेंगे। इलस्ट्रेटर सिलेक्ट करने के यहाँ पे हम इस तरह से डालेंगे। फिर यहाँ पे बहुत सारी कर्टन्स की डिज़ाइंस आ जाएगी। फिर हमारी डिज़ाइन किस टाइप के वो हमको देखना है। फॉर एग्जांपल हमारी डिज़ाइन है, यहाँ पे ज़्यादातर ऑल ओवर की डिज़ाइन ही बहुत दिखा रहा है हमको, ठीक है। तो हम देख लेते हैं कोई हमारी टाइप की डिज़ाइन हो तो, जैसे ये है, ठीक है। तो इस तरह के हमारे डिज़ाइन है वर्क में। तो हम क्या करते हैं, इसका जो डिस्क्रिप्शन है इसको हम कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे हम पेस्ट करेंगे, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में ब्यूटीफुल फ्लावर्स कर्टन डिज़ाइन, तो फ्लावर्स हम फ्लावर्स तो रहने देते हैं इसको, वेडिंग सीन सेरेमनी ये निकाल लेते हैं, ठीक है। डेस्कटॉप बैकग्राउंड भी हमको निकाल देंगे फॉर डिजिटल प्रिंटिंग, ठीक है। ये हमने कर दिया। यहाँ पे डक करेंगे एब्स्ट्रैक्ट सिलेक्ट, यहाँ पे करेंगे आर्ट सिलेक्ट, और यहाँ पे कीवर्ड में आएंगे, फाइंड मोर कीवर्ड्स पे हमको क्लिक करना है। यहाँ पे वापस हमको कर्टन्स डालना है, ठीक है। तो ये यहाँ पे हम कर्टन्स डालेंगे, ठीक है। यहाँ पे कुछ इस तरह की इमेजेस आ रही है, तो हम कोई भी दो तीन इमेजेस सर्च सिलेक्ट करेंगे, एक दो और ये तीन, और जो कीवर्ड्स है उनको ऐड करेंगे। फिर यहाँ पे कुछ कुछ कीवर्ड्स हम डिटेल है ना, जो जो हमको रिलेवेंट रखते हैं वो हमको कीवर्ड यहाँ से ऐड करने हैं, जैसे होम और दो चार सिलेक्ट कर लेते हैं कीवर्ड, इमेजेस दो चार और सिलेक्ट करेंगे ताकि हमको कीवर्ड मिल सके। फिर हम ऐड लाइट कर देते हैं और यहाँ पे बहुत सारी आ चुकी है, तो हम इसको करेंगे अटैच सिलेक्टेड 40 और ये सारी के सारे अटैच हो चुके हैं कीवर्ड्स। फिर हमको इसको सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट के ऊपर क्लिक कर दोगे तो ये सारी फाइल्स हमारी अप्रूव होने के लिए पेंडिंग यहाँ पे चली जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से Shutterstock के ऊपर आप कोई भी फाइल अपलोड कर सकते हो और ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस है कि आपकी फ़ाइल अप्रूव हो जाए। लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब कुछ भी करके आपका प्यार ज़रूर दीजिए वीडियो को, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय। ठीक।